हरो फ्रेंट्स में हूं अंजली स्वागत आप सभी का हमारी चानल नेक्स्टाइट नीज्स और आज के इस वीडियो में इस रेपोर्ट में इस खास प्रोग्राम में बात करने वारी हूं बॉलवुट की बच्चन फाम्मली के बार बच्चन फाम्मली को लेकर बात की जाया तो यहां पर बच्चन परिवार में जो अमिता बच्चन के दो बच्चे हैं अभिशेक और श्वेता बच्चन नंदा इन दोरों की बात अगर की जाये तो यहां पर एक दौर ऐसा था जब अमिता बच्चन काफी बिमार चल रहे थे उस दोनान उन्होंने ये कहा था कि काफी तेजी से वारल हो रहा है मिताब बच्चुन का वह अपनी बात से मुकरते नजर आ रहे हैं वह अपनी बेटी को ज़ादा ना देने का दावाख इसका मतलब यहाँ पर श्वेता नंदा बच्चन का तो अमिताब ने नाम ही नहीं लिया तो क्या बच्चन परिवार में कुछ ऐसा चल रहा है जो शोशल मीडिया से या फिर मीडिया से चुपा हुआ है कि श्वेता बच्चन नंदा और अमिताब बच्चन के बीच कुछ यहाँ पर बाते चल रही हैं जो मीडिया से खफा है वहीं पर बात की जाए यहाँ पर श्वेता की तो वाक्सर अपने माता फिता के साथ ही टैंस्वेंड करती नज़राती है लेकिन ऐसा क्या हुआ कि अमिताब बच्चन ने इस बात को इस तरीके से शुशल मेडिया पर अलान किया क्या वो अपनी बेटी श्वेता को अपनी ज़ादात सभे देखल कर रहे हैं यह सब जानने के लिए देखिए हमारी एक खास रेपॉर्ट एक खास प्रोग्राप लास्तर अमिताब बच्चन या फिर उनकी बच्चन फामिली अक्सर सुर्खियों में बनी रहती है वही पर उनकी अमिताब बच्चन के बिमारियों को लेकर अगर बात ही जाए तो वो काफी बिमारियों से संक्रमित है उन्हें सांस लेने में भी कभी कबार दिक्कत होती है तो वही पर उन्हीं लिवर सिरोसिस भी है 75% उनका लिवर डैमिज है 25% लिवर के साथ वो अपनी जिन्दगी व्यतीत कर रहे हैं तो वही पर उनको और भी अन्य बिमारियां हैं जिनसे वो जूच रहे हैं इसे बीच यहाँ पर एक वीडियो काफी तीजी से वारल हुआ था जो यह द आपको बता दे चली तो यहाँ पर अमिताब बच्चन ने उस वक्त कहा था उस दौरान कहा था कि वो बेटा बेटी पर फर्क नहीं करेंगे वो अपने बेटे और अपनी बेटी श्वेताब बच्चन को बराबरी का हग देंगे बराबरी का हिस्सा देंगे और उनकी का वीडियो है जो वारण हुआ था लेकिन आपने ही बात से पलटते नजर आ रहे हैं अपने ही चीजों से वह पलट रहे हैं अपनी बेची को प्रॉपर्टी से दखर अंदास करने की दावा एक रिपोर्ट कर रही है जिसका वारल चेक करने के लिए आज को यह वीडियो हमने बनाए हैं तो हमने पहले इस फैक्ट में बात करी कि आखर किस तरीके से अमिताब का एक वीडियो वारण हुआ था जिसमें अमिताब ही दावा कर रही थी तो अगर दूसरे फैक्ट की तरफ रुक करें कि आखर ऐसा क्यों कहा जो रहा है कि अभिशेक बच्चन को ही सिर्फ प्रॉपर्टी मिलेगी बलकी श्वेता बच्चन को भी धिखल कर दिया गया है दरसल हाल फिलहाल में ही दसवी का ट्रेलर रिलीज हुआ जिसमें अभिशेक बच्चन में रूल में किरदार पर निभा रहे हैं जो हां पर एक कैदी हैं वो कैदी बने हैं जो कि अंदर से ही जेल में दसवी कि तयारी करता है एक्जाम की तयारी करता है ना उम्र देखता है ना कुछ देखता है पड़ाई के लिए सब कुछ करने के लिए तयार है तो इसे वीच यहां पर अमिटाब बच्चन इस ट्रेलर को अपनी इंस्टेगराम पेस से शेय किया और उसके ऊपर क कुछ ऐसा कैप्शन लिख डाला जो सुनकर आप खुद भी सोचेंगे कि शायर अमताब अपनी बेटी श्वेता बच्चन को दखल बेदखल कर चुके हैं अपनी प्रॉपटी से तो चलिए देखते हैं इसका वारल फैक्ट आखर क्या है अमताब बच्चन बॉल्वुड के का काफी काम नाम और पैसा कमाया जुसकी बदौलत उनका आज के समय में पूरे बॉल्वुड में काफी सम्मान किया जोता है यही बात एशो अराम की तो अमताब बच्चन बहुत ही आलिशान तरीके से अपना जीवन वितीत करते हैं अमताब जी को लेकर हमेशा उनके वारस या बोल सकते हैं कि उत्रा अधिकारी को लेकर जरचा रहती हैं अमताब बच्चन के बाद फोन उनकी अर्बो की संपत्ती का मालिक बने का या बोल सकते हैं कि कौन उनकी जादात का वारस होगा अमताब बच्चन ने कुछ महीने पहले अपने शू के बिसी में अपने बेटे अभिशिक के लिए कहा था कि मेरा जो है वो तुम्हारा है नहीं है जिसके चलते ही है खबर सामने आई कि अमताब बच्चन अपने बेटे को अपनी जादात का वारस नहीं बनाएंगे हाल ही में अमिताब बच्चुन ने बहुत बड़ा एलान कर दिया है जिसने अमिताब बच्चुन से अपनी जालदात का वारस के बारे में बताया उनके बाद कौन है उनकी संपत्ती का मालिक होगा आईए आपको आगे बता दे चुले आखर क्या है इस खबर का वारल फैक्ट तो यहां पर अमिताब बच्चुन ने अपने जीवन में इज़त के साथ साथ काफी पैसा भी कमाया अमिताब बच्चुन के संपत्ती के बारे में बताया तो वर्तमान समय में उनके पास कुल 4000 करोट से भी जादा संपत्ती है अपनी संपत्ती के बदौलत अमिताब और उनकी जाइदा का उत्राधिकारी होगा। लेकिन इस पूरे वाक्षे में उन्होंने अपनी बेटी श्वेता बच्चन का जिक्र तक नहीं किया जो सोचने पर मजबूर कर रहा है कि आखिर अमिताब बच्चन ने जब वीडियो वारल हुआ था उनके एक इंटर्व्यू का उस जुरान तो उन्होंने बेटी और बेटे को इक्वल तरीके से कहा था कि इक्वल तरीके से वो दोनों में अपनी जायदात का बटवारा करेंग दरसल उन्होंने ट्रेलर को शेयर करते हुए यहां पर ट्रोलर्स को निशाना साधा है जो अभी शेक बच्चन के ट्रोलर्स हैं उन्होंने यह बात कही है और उस बात पर उन्होंने रुक किया है लेकिन अभी भी उन्होंने शोचल मेडिया पर पूरी तरीके से इस बात का जिक्र नहीं किया कि वो अपनी जायदाद में से अपनी बेटी को बेदिखल कर रहे हैं तो इस खबर का पूरा वाइरल च्रेक आपको कैसा लगा कमेंट करकर जरूर बताईएगा तो दोस्तों आपने देखा कि किस तरह अमिताब बच्चन का ये पोस्ट काफी तेजी से वारण हो रहा है हाला कि यहां पर शाफ सब्दों में अभी तक भी अमिताब बच्चन ने कोई भी ऑफिशल स्टेट्मेंट अपनी संपत्ती के बटवारे को लेकर नहीं किया है लेकि अपने बेटे की दशबी के ट्रेलर को देखकर काफी सरहाना करते हुँ नजरा रहे है और उन्होंने ट्रोलर्स पर निशाना साधा है सीधा सीधा ट्रोलर्स को सुनाया है और यहां पर जो अभी शेक बच्चन की आक्टिंग की निंदा करते हैं उनको मूह तोड़ है तो आपको एक खास प्रोग्राम कैसा लगा कमेंट का कर जरू बताईएगा वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें फिलाल के लिए इतना ही अंजली की रिपोर्ट नेक्स नाइंगर्स